दोस्तों welcome to my channel latest learn pharmacy. आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं AMINO ACID PATHWAY के बारे में, जो कि हमारा Pharmacognosy and Phytochemistry सेकंड के फर्स्ट यूनिट का नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है। हम पढ़ रहे हैं हायर प्लांट में मेटाबोलाइट्स, जिसमें हमने shikimic acid pathway and acetate pathway को डिस्कस कर लिया था। अब का जो हमारा पाथवे, तीसरा पाथवे क्या है, AMINO ACID PATHWAY. अब इस पाथवे को सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पढ़ते क्यों हैं। तो जो हमारे बॉडी के अंदर या mammals के अंदर या किसी भी bacteria के अंदर जो हमारी AMINO ACID की सिंथेसिस होती है, उसी के लिए हम पढ़ते हैं AMINO ACID synthesis. तो सबसे पहले हमको ये जानना होगा कि AMINO ACID बोलते हैं किसको है। तो जो AMINO ACID होता है वो क्या होता है, building block of the protein. अगर हम यूँ कहें कि अगर ये हमारा, मान लीजिए ये हमारा क्या है, AMINO ACID है, ठीक है। अब इस AMINO ACID ने क्या किया, आपस में कन्वर्जन किया और बना दिया एक आपका क्या, Protein. तो हमारा क्या हो गया, ये Protein के क्या होता है, हमारे building block होते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर 20 प्रकार के AMINO ACID की रिक्वायरमेंट होती है फॉर the Protein synthesis. मतलब अगर हम यूँ कहें कि हमको 20 AMINO ACID चाहिए कि हमारा एक Protein बन जाए, ठीक है, हमारा Protein बन जाए, तो उसके लिए हमको 20 AMINO ACID चाहिए। अगर इसी 20 की जगह हमारा अगर 19 हो जाता है और तब हमारा जाके Protein की चैन में डिसबैलेंस हो जाएगा और ये हमारा पूरा जो हमारे बॉडी के अंदर काम होता है वो नहीं कर पाएगा। इसलिए हमारे क्या होते हैं, 20 AMINO ACID होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए एसेंशियल होते हैं। अब इसमें भी बात आती है, कुछ आपने सुना होगा Essential AMINO ACID, कुछ आपने सुना होगा कि Non_essential AMINO ACID के बारे में, ठीक है। तो ऐसे AMINO ACID, मतलब अगर हम ऐसे कहें कि ऐसे AMINO ACID जो हमारी बॉडी खुद सिंथेसाइज करती है। अब हमको खाना बनाना आता है तो इसका मतलब क्या है कि वो हमारे नॉन, नॉन एसेंशियल है, कि इसका मतलब कि हमको सीखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए जो AMINO ACID हमारी बॉडी खुद उत्पन्न करती है उसको बोलते हैं हम Non_essential AMINO ACID, ठीक है। और ऐसे AMINO ACID जो हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं कर पाती उसको बोलते हैं हम Essential AMINO ACID. तो यहाँ पर आप एक चीज़ कंफर्म कर, पर एक चीज़ आप कंफर्म करते हुए चल दीजिए कि जो हमारे Non_essential AMINO ACID होते हैं हमारे ह्यूमन बींग्स, मतलब जो हमारी बॉडी है उसके अंदर ये खुद ब खुद सिंथेसाइज हो जाते हैं। इसलिए इसके सोर्स के लिए हमको किसी भी डाइट या किसी भी प्लांट या किसी भी bacteria की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जो Essential AMINO ACID होते हैं जो कि हमारी बॉडी के सिंथेसाइज नहीं कर पाती है उसको हमको किसी ना किसी सोर्स से लेना ही लेना है, क्योंकि हमारा जो Protein बनता है वो हमारे 20 AMINO ACID से बनता है। अगर उसमें एक भी AMINO ACID कम हो तो इसका मतलब क्या है कि Protein में डिस्टर्बेंस आ जाएगा और जो उसका काम होता है वो नहीं कम होगा। अब बात आती है कि जो हमको मान लीजिए कि हमको 10 AMINO ACID क्या है कि हमारे Essential AMINO ACID में आ गए, कैटेगरी में हमारे क्या आ गए, Essential AMINO ACID की कैटेगरी में आ गए, ठीक है। अब इसको हमको लेना क्या चाहिए, हमारी बॉडी सिंथेसाइज करती है, तो हम क्या करते हैं इसको डाइटरी फूड्स या जो हमारे mammals होते हैं, mammals में जैसे अगर आप मछली खाते हैं, ठीक है, अंडा खाते हैं, मछली खाते हैं या कोई भी मीट मछली जो भी खाते हो, या आप वेजिटेबल्स खाते हैं, जिसके माध्यम से आपको क्या कहते हैं ये जो दस एमाइन, दस AMINO ACID है आपको मिल जाते हैं। और चूंकि जो 10 AMINO ACID होते हैं वो आपकी बॉडी खुद सिंथेसाइज करती है, जिसको बोलते हैं नॉन एसेंशियल। तो 10 प्लस 10 आपका कितना हो जाता है, 20 Protein, 20 AMINO ACID, जो कि हमारे एक Protein को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो यहाँ पर आपको सीधा सीधा ये समझ में आ गया कि एक Protein को बनाने के लिए 20 AMINO ACID की जरूरत पड़ती है, और वही जो AMINO ACID है उसमें से 10 Essential AMINO ACID होते हैं जो कि हमको किसी अनदर सोर्स से मिलते हैं। उसमें से एग्जांपल के तौर पे आप समझ लीजिए कि यहाँ पे मैंने ट्वेंटी के नाम यहाँ पे लिखेंगे, जैसे Essential Amino Acid, जैसे आर्जिनिन हो गया, हिस्टिडीन हो गया, आइसोल्यूसिन हो गया, leucine, lysine, methionine, phenylalanine and theophylline, tryptophan and vanillin. अब यहाँ पर आप देखिए, अभी आपने जस्ट सिकमिक एसिड पाथवे में पढ़ा कि जो ट्रिप्टोफेन, ट्रिप्टोफेन के सिंथेसिस कहाँ से होती है, सिकमिक एसिड से। तो वहाँ भी क्या होगा कि हमारा एक AMINO ACID वहाँ से बन के निकल रहा है। अभी उसी के उसी पाथवे को जानेंगे हम किसमें, जो अभी हम अपना जो नेक्स्ट पेज आएगा इसी पाथवे को हम समझेंगे। यही हमारा मेन पाथवे होना चाहिए। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको वही पाथवे बनाना होगा। उसके बाद Non_essential_amino_acid जो कि हमारी बॉडी खुद ब खुद सिंथेसाइज करती है, उसमें आता है एनालिन आता है, एस्पार्जिन आता है, एस्पार्टेट आता है, glutamate, glycine, serine and tyrosine. अब ये जितने भी AMINO ACID है इसके जो बायोसिंथेसिस है आप ऑलरेडी बायोकेमिस्ट्री में पढ़ चुके होंगे, इसलिए इसको उतना ज़्यादा डीप में मैं लेके नहीं जा रहा हूँ। अब यहाँ पर आते हैं कंडीशनली AMINO ACID. मतलब कंडीशनली का मतलब क्या होता है कि ये हमारे बॉडी में कुछ ऐसी कंडीशंस आ जाती है जिसकी वजह से ये सिंथेसाइज हो जाते हैं, या कुछ ऐसी कंडीशन आ जाती है जिसकी वजह से सिंथेसाइज नहीं हो पाते। ये कंडीशन के ऊपर, जैसे सिस्टीन आ गया, ग्लूटामिन आ गया, हाइड्रोक्सी प्रोलिन आ गया, प्रोलिन एंड टॉलिन आ गया। तो ये सब हमारी नॉन बातें हैं जिसको कि हमको केवल याद रखते हुए चलना है कि हमारे आगे के फ्यूचर के लिए जैसे जीपैट वगैरह के लिए जाते हैं तो ये चीज़ हमको याद करते हुए चलना है, ठीक है। अब बात आती है कि जो हमारी Essential Amino Acid होते हैं वो तो हमारे बॉडी में ज़रूरत है, क्योंकि अगर इसकी एक भी कमी हुई तो जाहिर सी बात है कि आपकी जो हेल्थ होगी वो भी डाउन हो जाएगी और जो आपका हैप्पी लाइफ होगा वो भी अनहैप्पी लाइफ में चेंज हो जाएगा। तो अगर हम यूँ कहें कि अगर हमारी एक Protein बन रही है उसमें 20 amino ACID पा रहे हैं, अगर उस 20 amino ACID में एक भी मतलब 20 की जगह 90 हुआ, 19 हुआ, अगर 20 की जगह 19 हुआ तो सीधा सीधा मतलब है कि वो हमारी Protein को, बहुत अच्छी Protein को सिंथेसाइज नहीं कर पाएगी, जिसकी वजह से हमको हेल्थ प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए पूरे 20 amino ACID का कंप्लीट होना हमारे बॉडी के अंदर ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे कुछ नोट टाइप का है, इसको आप समझ लीजिए, यही हम जो अभी पाथवे पढ़ेंगे तो उसमें हम समझ आ लेंगे, ठीक है। ये यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो क्रेब्स साइकिल, क्रेब्स साइकिल आपने पढ़ी, इसको टीसीए साइकिल के नाम से भी जाना जाता है। ये रिस्पॉन्सिबल होता है ग्लूटामेट फैमिली, जैसे beginning of the alpha keto glutarate, ठीक है। जो अल्फा कीटो ग्लूटारेट होता है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ग्लूटामेट की जो फैमिली होती है AMINO ACID के, उसके सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, एंड ऑक्जेलो एसीटेट के फैमिली के लिए, जैसे एस्पार्टेट। तो क्रेब्स साइकिल से अगर आपसे पूछा जाए या जीपेट में क्वेश्चन आता है कि क्रेब्स साइकिल से किस टाइप के AMINO ACID निकलते हैं, तो आपको पता है ग्लूटामेट फैमिली के एंड एस्पार्टेट फैमिली के निकलते हैं। उसके बाद आता है ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस। ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस में आपका क्या होता है, पाइरुवेट से क्या बनता है आपका ल्यूसिन, वैलिन एंड एनालिन। ये भी हम पाथवे में देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। एंड थ्री फास्फो पाइरुवेट से क्या मिलता है, सेरिन एंड ग्लाइसिन बनता है। उसके बाद एच एम पी सेंट आपने सुना होगा, हेक्सोमोनोफॉस्फेट साइकिल। इसमें क्या होता है कि जितने भी आपके एरोमेटिक AMINO ACID के फैमिली के होते हैं, ठीक है, वो क्या होता है इसी से निकलते हैं, जिसमें आपको phosphopyruvate enol and erythrose four phosphate से ये होकर के निकलते हैं और आपका क्या होता है एक AMINO ACID का निर्माण करते हैं।
अभी हम इस पाथवे को समझते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ग्लूकोज, ग्लूकोज आपके बॉडी में कहाँ से आया, क्या हुआ, सबसे पहले ये समझ लीजिए कि ग्लूकोज आया कहाँ से। जैसे कि हमने आपको सिकमिक एसिड पाथवे में बताया था कि सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के बारे में हम जब आपको प्राइमरी प्लांट मेटाबोलाइट्स के बारे में बता रहे थे तो क्या हुआ था कि अगर आपका कोई प्लांट है, ठीक है, उस प्लांट की जड़ कहाँ पर है, आपकी ज़मीन के अंदर है, तो वहाँ से उसको क्या मिल जाएगा, एच टू ओ मिल जाएगा, और इन्वायरमेंट में आपका सी ओ टू प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो यही आपका क्या बना के मिला देता है, आपका बना देता है ग्लूकोज या कार्बोहाइड्रेट आप इसको बोल सकते हैं। और यही जो ग्लूकोज है ये फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया के द्वारा बनता है। अब यही ग्लूकोज क्या आता है फर्दर आगे आप देखिए, अब ये ग्लूकोज, अब यहाँ पे ग्लाइकोलिसिस की साइकिल चलेगी जिसमें क्या होता है ग्लूकोसिस फॉस्फेट, फ्रक्टोसिस फॉस्फेट, फिर फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट, इस टाइप के आपके क्या कंपाउंड बनते चलते हैं ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस में। फिर आपका आता है एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट जिसको बोलते हैं थ्री फास्फोग्लिसरेट, ठीक है। उस थ्री फास्फोग्लिसरेट से आपका बनता है फास्फोइनॉल पायरुवेट और फिर पायरुवेट बन जाता है। ये आपने ग्लाइकोलिसिस की साइकिल मतलब आपने पढ़ी है बायोकेमिस्ट्री के अंदर। अब बात आती है कि यहाँ पर हमारा रोल क्या हुआ। जैसे आप देखिए यहाँ पर एंड प्रोडक्ट आपका क्या है, पायरुवेट, ठीक है। अब ये पायरुवेट किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, एनालिन, वेलिन एंड ल्यूसिन के सिंथेसिस के लिए। और ये क्या है आपके Essential_Amino_acid है, मतलब आपको बॉडी में ये चाहिए, मतलब जो ल्यूसिन हो गया, वेनिलिन हो गया, एनालिन हो गया, ये आपकी बॉडी के अंदर तो सिंथेसाइज हो रहे हैं, ये आपके एक टाइप के amino acid हो गए जो कि क्या आपको चाहिए कि आपके बॉडी के अंदर डेफिनेटली चाहिए चाहिए। ये आपके किसकी कैटेगरी में आते हैं, Non_essential_amino_acid की कैटेगरी। इसका मतलब क्या है कि किसी भी डाइटरी सोर्स से आपको लेने की जरूरत नहीं है, आपके बॉडी के अंदर सिंथेसाइज हो जाएंगे। अब एक चीज और फिर आगे बढ़ते हैं। अब इसी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट की जब आप ग्लाइकोलिसिस पाथवे पढ़ते हैं तो वहां पे क्या होता है कि थ्री फास्फोग्लिसरेट बनता है और एक बनता है राइबोज फाइव फॉस्फेट, दो कैटेगरी आपको वहां पे निकलते हैं। अब ये जो राइबोज फाइव फॉस्फेट है इससे बनता है आपका हिस्टिडीन, और हिस्टिडीन से बनता है सीरीन, सेरीन से बनता है आपका ग्लाइसिन एंड सिस्टीन। और ये दोनों हमारे क्या है, ये भी हमारे Non_essential_amino_acid है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ से जो ग्लाइकोलिसिस से जितने भी आपके amino acid बन रहे होंगे वो आपके क्या होंगे, Non_essential_amino_acid होंगे। इसका मतलब क्या है, बॉडी जो आपकी होगी उसको खुद ब खुद सिंथेसाइज कर लेगी, इसको किसी भी मैमल सोर्स से या किसी भी डाइटरी सोर्स से लेने की आवश्यकता नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, जैसे कि आप देखते हैं कि यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि थ्री फास्फोग्लिसरेट से आपका क्या बन गया, एरिथ्रोज फोर फास्फेट, जो कि किसमें आता है, एच एम पी शंट के साइकिल में आता है, ठीक है। अब वहां पे क्या होता है कि फॉर्मेशन किसका, एच एम पी शंट का लास्ट प्रोडक्ट क्या होता है, एरिथ्रोज फोर फास्फेट। और यही एरिथ्रोज फोर फास्फेट आपने कहाँ पे पढ़ा था, सिकमिक एसिड पाथवे में। अब क्या हो रहा है कि ये erythrose four phosphate and phosphoenol pyruvate जब आपस में कंबाइन हो रहे हैं, ये क्या कहलाती है आपकी एक सिकमिक एसिड पाथवे, जो कि हमने शुरुआत में इस video lecture को देखा था, बहुत अच्छी तरीके से समझा था कि कैसे erythrose four phosphate and phosphoenol pyruvate आपस में कंबाइन होकर हमारे ट्रिप्टोफैन, फेनाइलामिन एंड टायरोसिन बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, जब erythrose four phosphate and phosphoenol pyruvate आपस में कंबाइन हो जाएंगे, इसका मतलब क्या है कि जब इन दोनों के आपस में कॉम्बिनेशन या रिएक्शन होगा तो आपका क्या बनेगा, ट्रिप्टोफेन, फेनाइलानामिन एंड टायरोसिन। और ये बनते कैसे हैं, ये हमने सिकमिक एसिड पाथवे में बहुत ही डिटेल में देख लिया था, तो यहाँ पर हम ज़्यादा डिटेल में जाने की कोशिश नहीं करते हैं। अब बात आती है कि जो ट्रिप्टोफेन, फेनाइलानिन है, टायरोसिन है, ये क्या है, ये आपके क्या है, Essential_Amino_acid है। इसका मतलब क्या है कि ये जो चीज़ है ट्रिप्टोफेन, फेनाइलानिन एंड टायरोसिन, ये आपकी बॉडी खुद सिंथेसाइज नहीं कर पाती। इसका मतलब क्या है कि इसको हमको प्लांट के ऊपर निर्भर, आप सिकमिक एसिड पाथवे कहाँ पर होता है, आपके प्लांट के अंदर होता है। इसका मतलब क्या है कि ये आपके प्लांट के सोर्स से मिल जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, हम आगे नेक्स्ट चलते हैं। पायरुवेट, जैसे कि आप जानते हैं ग्लाइकोलिसिस की पाथवे में आपका पायरुवेट बनते हैं, वहां पे टीसीए साइकिल स्टार्ट हो जाएगी, इसको आप क्या बोलते हैं, टीसीए साइकिल, ठीक है। अब ये जो टीसीए साइकिल स्टार्ट कैसे होती है, सिट्रेट से, सिट्रेट से क्या बनाती है, अल्फा कीटोग्लूट्रेट, ऑक्जेलो एसीटेट, ठीक है। अब ये जो हमारे क्या होते हैं, ऑक्जेलो एसीटेट होते हैं, इससे क्या बनता है, एस्पार्टेट, जो कि क्या है आपका amino acid है। और जो ये एस्पार्टेट होता है ये आपका क्या होता है, Non_essential_amino_acid होता है, जो कि आपकी बॉडी के अंदर आपको खुद ब खुद मिल जाता है। कैसे, आपने बायोकेमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि ये जो टीसीए साइकिल होती है आपके सेल के अंदर पाई जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, एस्पायरेट का फॉर्मेशन हो जाता है। अब इन्हीं एस्पायरेट की वजह से आपके बॉडी के अंदर क्या बनता है, एस्पायराजिन बनता है, मेथोनिन बनता है, थियोनिन बनता है एंड ल्यूसिन। और जो थियोनिन होता है वो किसके रिस्पॉन्सिबल होता है, आइसोल्यूसिन के सिंथेसिस के लिए आपको जरूरी होता है। ये सब कैटेगरी आती है Essential_Amino_acid की कैटेगरी में आते हैं। इसका मतलब क्या है कि आपका जो एस्पार्टेट है, एस्पार्टेट आपका Non_essential_amino_acid है, लेकिन जो इसके द्वारा सिंथेसिस की जाती है, मतलब एस्पायराजिन के, मेथोनिन के, थियोनिन के, ल्यूसिन की, ये आपकी बॉडी में नहीं होती है। इसका मतलब क्या है कि ये जो फर्दर प्रोसेस है ये human body के अंदर नहीं होती, ये केवल प्लांट या mammals के अंदर होती है। इसलिए मैंने इसको क्या कहते हैं, नीले पेन से लिखा, ब्लू कलर से लिखा हुआ है, और जो आपको ब्लैक कलर से दिखाई दे रहा है ये सारी की जो प्रोसेस होती है आपकी बॉडी के अंदर होती है, और जो भी ब्लू पेन से लिखा हुआ ये जो सारी प्रोसेस होती है mammals या प्लांट के अंदर होती है। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि टीसीए साइकिल के बाद एस्पायरेट बनता है, तो एस्पायरेट जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है asparagine, methionine and threonine, leucine के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है इसके सिंथेसिस के लिए। तो क्यों इसको Non_essential_amino_acid के कैटेगरी में नहीं रखा जाता है, क्योंकि एस्पायरेट आपका Non_essential_amino_acid है। तो आपको सीधा बताना है कि जो यहाँ पे जो प्रोसेस होते हैं, मतलब एस्पार्टेट से जो भी आपके आगे के ये जो amino acid बनते हैं ये आपके बॉडी के अंदर नहीं ना बन करके सीधा प्लांट एंड mammals के अंदर बनते हैं, जैसे मछलियों के अंदर हो गया, प्लांट्स के अंदर हो गया, ठीक है, वेजिटेबल्स के अंदर हो गया, जिसके डाइटरी सोर्स के माध्यम से हम इसको इंटेक करते हैं और अपने 20 amino acid के यूनिट को कंप्लीट करते हैं। ये बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पर आता है जो आपका क्या है, अल्फा कीटोग्लूट्रेट है। जो ये अल्फा कीटोग्लूट्रेट है इसके फर्दर बायोसिंथेसिस किसमें होती है, ग्लूटामेट में। अब जो ग्लूटामेट होता है ये आपकी बॉडी के अंदर डेफिनेटली कि Non_essential_amino_acid की कैटेगरी में आता है। इसका मतलब क्या है कि ये आपके बॉडी के अंदर सिंथेसाइज होता है। लेकिन जो हमारा आता है ग्लूटामाइन, पायरोलिन, आर्जिनिन, लाइसिन, ये क्या होता है आपका पार्शियली होता है। मतलब पार्शियली का मतलब क्या होता है, जिसको आप कंडीशनली बोलते हैं कि किसी कंडीशन पे ही ये क्या होंगे आपकी बॉडी में सिंथेसाइज होंगे। तो ये इसलिए इसको रेड पेन से लिखा गया है कि जो ग्लूटामेट होता है, ग्लूटामेट की जो फैमिली होती है जिसमें glutamine, proline, arginine and lysine आता है, उसमें क्या होता है वो कहाँ से मिलता है आपको, अल्फा कीटोग्लूट्रेट से। तो ये आपकी थी टोटल amino acid pathway साइकिल, जिसको अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको पूरी यही साइकिल बना देनी है। और अगर एग्जामिनर ने इस साइकिल को देखा, अगर आपने proper blue pen and black pen का यूज किया और साथ में कुछ हाईलाइट करने के लिए हल्का, बहुत ही हल्का कलर का पेन अगर आपने यूज किया, जैसे आपने क्या ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को अंडरलाइन कर दिया, ठीक है, अब मेन प्रोडक्ट आपका सेरिन बना है, ग्लाइसिन बना है, इसको आपने अंडरलाइन कर दिया, तो इससे क्या होता है कि एग्जामिनर की नज़र डायरेक्टली उस पर चली जाती है। वैसे भी अगर आप ये साइकिल बना देते हैं तो एग्जामिनर की नज़र जाहिर सी बात है कि वहाँ पर जाएगी जाएगी। तो आई रिक्वेस्ट टू यू कि इसको आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे बनाने के लिए, क्योंकि इसको आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब जो हमारा नेक्स्ट video आने वाला है, जैसे एक चीज़ और, अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो वहां पर क्या होगा, इसके एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है। अब एप्लीकेशन क्या बताएं यहाँ आपको, आपको ये समझिए, एप्लीकेशन आपको खुद से बनाना सीखना पड़ेगा। कैसे, देखिए आपने AMINO ACID PATHWAY पढ़ा, तो अगर इसका कोई एप्लीकेशन पढ़ते हैं तो सबसे पहला एप्लीकेशन क्या है कि हमारी बॉडी को 20 AMINO ACID चाहिए होते हैं, ठीक है, जिसमें से 10 AMINO ACID हमारी बॉडी खुद सिंथेसाइज करती है और जो 10 AMINO ACID होते हैं वो हमको किसी अदर माध्यम से लेनी होती है। तो उन 10 AMINO ACID जिसको हम बोलते हैं Essential AMINO ACID, जो हमारी बॉडी के अंदर सिंथेसाइज नहीं होती, किसी प्लांट के अंदर या किसी mammals के अंदर सिंथेसाइज होती है, उसको सिंथेसिस करने के लिए या उसको इंटेक करने के लिए हम इस पाथवे का यूज करते हैं। पहला ये होगा, ठीक है, उसमें आप AMINO ACID का नाम लिख लीजिए कि ये इस प्लांट से हमको ये AMINO ACID मिल गया, ये हो गया। दूसरी बात कि ये जो सिकमिक एसिड पाथवे का इंटरमीडिएट प्रोडक्ट होता है, जिसमें क्या होता है, ट्रिप्टोफैन, फेनालिन एंड टायरोसिन का यूज होता है या उसकी सिंथेसिस होती है। तो सीधा सीधा आपको क्या कर देना है कि AMINO ACID के बारे में भर देना है। आप चाहें तो एक पेज का दस पेज भी लिख सकते हैं AMINO ACID के बारे में लिख करके, Protein के बारे में लिख करके। कैसे Protein हमारी लाइफ के लिए बहुत एसेंशियल होता है, ये आपका एक टॉपिक हो गया। AMINO ACID जो होते हैं Protein के building blocks होते हैं, और जो ये AMINO ACID होते हैं आपको AMINO ACID PATHWAY के द्वारा मिलते हैं। अब AMINO ACID PATHWAY में हम समझते हैं कि कौन से हमारे Essential AMINO ACID होते हैं, कौन से नॉन एसेंशियल। अब उसके बाद ये के जो एस्पार्टेट होते हैं हमारे बॉडी के अंदर खुद सिंथेसाइज होते हैं, लेकिन एस्पार्टेट से बनने वाले बाकी के जो हमारे AMINO ACID है वो हमारे बॉडी के अंदर सिंथेसाइज नहीं होते, इसलिए हम AMINO ACID PATHWAY के बारे में पढ़ते हैं। तो यही सब टॉपिक आपको एप्लीकेशन में डालना है और आई होप आपको ये video अच्छे से समझ में आएगा। video अगर आपको समझ में आए तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइए कि आपको video कैसा लगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy.